Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं new special education teacher recruitment 2024 के बारे में। Permanent teacher recruitment आई हुई है ये, और इसमें डिप्लोमा और बीएड दोनों ही एलिजिबल हैं, और जो आपका सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू के आधार पे होगा। तो चलिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने के लिए वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें, और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए देखते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से आया है और क्या-क्या इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा है और स्पेशल एजुकेटर के अलावा कौन-कौन सी पोस्ट आई हुई है, तो इंटरव्यू कब होगा आपका और आवेदन कब तक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हो, ये नोटिफिकेशन आया हुआ है delhi public school की तरफ से, जो कि बाईपास रोड पाल जोधपुर राजस्थान की तरफ से है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑल लेवल की वैकेंसीज हैं, जिसमें पीजीटी, टीजीटी, पीजी, पीआरटी और उसके अलावा भी special educator, ATL lab incharge और काउंसलर्स की पोस्ट है। तो पीजीटी में English, math, physics, fine art subject की पोस्ट है। इसके अलावा टीजीटी में English, Hindi, Sanskrit, math, science और सोशल साइंस की पोस्ट है। पीआरटीज में all subject including dance, music, art and craft, games and sports. तो टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों ही तरह की पोस्ट है। स्पेशल एजुकेटर्स में आप देख सकते हो कि इन्होंने लिखा capable to teach differently able children, मतलब यहाँ पे इन्होंने कोई कंडीशन नहीं लगाई है कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए। इन्होंने सिर्फ लिखा कि कैपेबल होना चाहिए to teach differently able children. तो अगर आपने चाहे बीएड किया है या आपने डिप्लोमा किया है तो दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। और एटीएल लैब इंचार्ज के लिए relevant qualification and knowledge of robotics, electronics, coding and 3D painting printing used in tinkering lab. तो इन्होंने बोला कि क्वालिफिकेशन होनी चाहिए रिलेवेंट और साथ में उनको नॉलेज होनी चाहिए रोबोटिक्स की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, कोडिंग और थ्री डी प्रिंटिंग की नॉलेज होनी चाहिए जो कि टिंकरिंग लैब में की जाती हैं। तो उसके बाद काउंसलर की पोस्ट है जो कि फीमेल के लिए है। आगे इन्होंने बताया कि जिन पोस्ट के लिए टेट होता है तो उसके लिए इन्होंने टेट क्वालिफाइड मांगा हुआ है, और साथ ही साथ इन्होंने बताया कि क्वालिफिकेशन एज पर सीबीएसई और गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो delhi public school है वो रेप्यूटेड स्कूल है, जो फ्रेंचाइजी इनकी चलती है, इनके स्कूल आपको हर स्टेट और यूटी में देखने को मिल जाएंगे।
और जो इनकी रिक्वायरमेंट होती है वो गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही होती है, क्योंकि इनके जो बेनिफिट मिलते हैं वो भी गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही मिलते हैं। जो सैलरी है उसके अलावा जितने भी बेनिफिट होते हैं जो आपको एक गवर्नमेंट टीचर होने के मिलते हैं उतने ही आपको delhi public school में भी मिलते हैं। और जैसा कि आप देखोगे आगे इन्होंने लिखा भी हुआ है कि सैलरी, सीपीएफ, ग्रेचुइटी और as per seventh pay commission आपको मिलेगा and school rules. Application form आपको डाउनलोड करना है जो कि इन्होंने अपनी वेबसाइट मेंशन की है, तो यहाँ से आप इनका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से भी ले सकते हैं, वो आपको खुद फिल करना है। साथ में सभी फोटोकॉपीज जितनी भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो अटैच करनी है और जो आपका रिसेंट का फोटोग्राफ है वो अटैच करना आपको, और साथ में डीडी ऑफ रुपये टू फिफ्टी रुपी, तो ढाई सौ रुपये इन्होंने एप्लीकेशन फ़ीस रखी है जो आपको डीडी कटवाना है in favour of DPS Jodhpur. तो देख सकते हो आप, सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, वो खुद फिल करना है, उसके साथ जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट हैं वो सभी लगाने हैं, साथ में रिसेंट का फोटोग्राफ लगाना है आपको, और उसके साथ ही साथ आपको ढाई सौ रुपये का डीडी कटवा के वो भी साथ में लगाना है, अटैच करना है। और आपको विद इन ट्वेंटी डेज जे जिस दिन से ये एडवर्टीजमेंट पब्लिश हुआ है उसके बीस दिन के अंदर आपको ये सेंड कर देना है। ओनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ये इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे और मैनेजमेंट के पास सभी जितने भी राइट्स हैं वो रिजर्व हैं, कोई भी वैकेंसी ऐड करने का या कैंसिल करने का कोई भी पोस्ट। तो देख सकते हो। और अगर आप ये सोचोगे कि फॉर्म कैसे फिल करना है तो इन्होंने यहाँ पे अपना पूरा एड्रेस दिया हुआ है, जैसे कि आप ऊपर ही देख रहे हो, Delhi public school bypass road Pal Jodhpur Rajasthan, साथ में पिन कोड तीन सौ बयालीस जीरो चौदह। तो आप इस पे इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके साथ में सभी रिले जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट हैं उनको लगा के और रिसेंट फोटोग्राफ और डीडी लगा के तो आप इस पोस्ट इस एड्रेस पे पोस्ट कर सकते हैं। इन्होंने यहाँ पे अलग से कुछ मेंशन नहीं किया है कि आपको कैसे पोस्ट करना, तो आप स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट जैसे भी पोस्ट करना चाहो तो पोस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की, तो इन्होंने ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है जो हमने इनकी वेबसाइट से ही डाउनलोड किया हुआ है। तो देख सकते हो आप, delhi public school jodhpur का ये एप्लीकेशन फॉर्म है। सबसे पहले आपको पोस्ट लिखना है जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, साइड में आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगानी है और उसके बाद बेसिक डिटेल जो भी आपकी पर्सनल डिटेल है वो आपको फिल करनी है। उसके बाद एड्रेस, फिर आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन, फिर एक्सपीरियंस की डिटेल देनी है आपको और जो भी आपकी सैलरी थी वो बतानी है। उसके बाद knowledge of computer basic, knowledge of language और एनी अदर स्पेशलाइजेशन। उसके बाद name and address of two reference, आपको दो रेफरेंस भी देने हैं, जो भी दो पर्सन आपको जानते हो जो किसी अच्छी पोस्ट पे हो उनके आपको रेफरेंस देने हैं।
और नंबर ऑफ ड्यूली अटैच्ड, जितने भी आप सर्टिफिकेट लगाओगे तो उन वो बताने हैं कि टोटल कितने नंबर हैं, और आपको वो पीरियड बताना है कि कितने दिनों में आप ज्वाइन कर लोगे। DD number, bank and branch name और डेट वो भी मेंशन करनी है, और उसके बाद लास्ट में डेट एंड सिग्नेचर आपको करके और ये आपको पोस्ट कर देना है। तो देख सकते हो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई हुई है जो कि delhi public school jodhpur की तरफ से है। तो जो भी साथी एलिजिबल हैं और as a teacher Delhi public school में काम करना चाहते हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छे स्कूल हैं, तो आप जिस भी स्टेट में देखोगे हर स्टेट में इनकी फ्रेंचाइजी है, तो और सैलरी वगैरह भी बहुत अच्छी देते हैं ये, और वहाँ से आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा। और इन्होंने एक्सपीरियंस भी नहीं मांगा, और तो जो कैंडिडेट फ्रेशर है वो भी ज़रूर आवेदन करें। इसके अलावा स्पेशल एजुकेटर के लिए अगर आपका टेट क्वालिफाई भी नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.